अस्सलाम वालेकुम students, how are you all? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। Students, it is your English language block hash sixty nine. Hash sixty nine में आपके पास है page number one sixty nine and practice of adjective and homework is page number one six one seventy one seven zero one seventy. Open page number one sixty nine, workbook के पेज नंबर 169 ओपन करेंगे। 169 में आपके पास है रिवीजन, यहाँ पे डे मेंशन करेंगे मंडे। यहाँ पे एक सेंटेंस राइट है, a boy is sitting and drinking hot milk on a small chair. यहाँ पर सेंटेंस रीअरेंज है, ठीक है, मतलब सेंटेंस बिल्कुल सही नहीं लिखा हुआ। अब यहाँ पे आपके फर्स्ट फर्स्ट क्वेश्चन है rewrite the sentence using capital letter and full stop. सबसे फर्स्ट तो आप लोग कैपिटल लेटर से स्टार्ट करेंगे और लास्ट में फुल स्टॉप लगाएंगे। कह रहे हैं rewrite the sentence, a boy is sitting on a small chair and drinking hot milk. इसको रीराइट करना है, रीराइट कैसे करेंगे देखें, a boy is sitting on a small chair and drinking hot milk, इस तरह राइट करें, इस तरह लिखेंगे a boy is sitting on a small chair and drinking hot milk. अगर आपके पास जगह नहीं हो तो आप यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करके भी काम कर सकते हैं। ओके, सेकंड क्वेश्चन है आपके पास, write the nouns in the sentence. कहने इस सेंटेंस में आपको नाउन कर लिखने हैं। ओके, नाउन ढूंढ कर लिखने हैं। सबसे फर्स्ट नाउन क्या है, boy, second is milk and third is chair. यहाँ पर राइट करें नंबर सेकंड, क्वेश्चन नंबर टू के आंसर पे वर्ब। अब क्वेश्चन नंबर थ्री है write verbs in the sentence. Verb क्या है, किसी भी एक्शन वर्ड को हम लोग वर्ब कहते हैं। कोई भी एक्शन करना मतलब कोई भी काम करना, कुछ भी करने को हम क्या कहते हैं, verb. Verb is a action word, verb is a action word. अब यहाँ पर एक्शन क्या है, सिटिंग, ड्रिंकिंग। क्या है, सिटिंग एंड ड्रिंकिंग। यहाँ पर लिखेंगे, राइट करें। अब क्या है, write adjectives in the sentence. Adjectives किसको कहते हैं, किसी भी चीज़ की अच्छाई बुराई, मतलब कोई भी चीज़ हो उसकी अच्छाई या बुराई, मतलब उसकी लेंथ क्या है, उसका साइज़ क्या है, उसका वेट क्या है, ये या कलर, ठीक है, इस सबको क्या कहते हैं? एडजेक्टिव कहते हैं। एडजेक्टिव इस सेंटेंस में क्या है? A boy is sitting and drinking hot. Hot क्या है? किसी भी चीज़ को बताना कि वो हॉट है या कोल्ड है, ठीक है। हॉट, हॉट क्या है? Adjective. On a small chair, chair क्या बताया कि चेयर कैसा है? स्मॉल है ना, ये तो नहीं बताया ना बिग चेयर, यहाँ क्या बताया? Small chair. अब यहाँ क्या करना है? Write and write adjectives in sentence. Adjective क्या है? Hot and small. अब सबसे लास्ट क्वेश्चन है, can you write nouns in alphabetical order? क्या आप नाउन्स को अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में लिख सकते हैं? आपके पास सेकंड क्वेश्चन में नाउन लिखे थे, अब क्या करना है इनको अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में। सबसे फर्स्ट ए वाला लिखेंगे, ए से तो कोई भी वर्ड स्टार्ट नहीं हो रहा। बी, बी वाला लिखेंगे, बॉय, बी के बाद सी, सी से है चेयर, फिर लास्ट वर्ड क्या है? मिल्क। ओके, ये आपका क्लास वर्क है और इसमें कलर भी कर सकते हैं आप। Okay, now page number 170, rewrite the above sentence, use capital letter and full stop, underline noun in blue and verb in red colour, circle the adjective. यहाँ पर आपको क्या करना है, ये सेंटेंस दिए गए हैं, इनको अगेन रीराइट करना है। फर्स्ट लेटर कैपिटल करेंगे, लास्ट में फुल स्टॉप करेंगे, इसके बाद रीराइट करना है। ओके, बिल्कुल इनको तरीके से, Sara is sitting on a chair and eating a red apple, इनको बिल्कुल सही से परफेक्ट लिखना है। और इसके अलावा आपको फर्स्ट लेटर कैपिटल और लास्ट में स्मॉल। नाउन को आप ब्लू कलर से अंडरलाइन करेंगे और वर्ब को आप रेड कलर से। ओके, वर्ब सिटिंग, ईटिंग, इनको आप रेड कलर से अंडरलाइन करेंगे। यहाँ पे डे मेंशन करेंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।